Hello friends, welcome back to own channel stock market funda में। अब मेम्बर्स यहाँ पे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि थर्सडे का मार्केट कैसा रहने वाला है। हालांकि मेम्बर्स आज मार्केट में छुट्टी है वेडनेसडे को, गणेश चतुर्थी की, ठीक है। तो एक डेफिनेटली क्वेश्चन आ जाता है कि सर जो आज मार्केट में ऑफ है, ठीक है, उसकी वजह से कल क्या इंपैक्ट पड़ सकता है, इंट्राडे स्टॉक कौन से हो सकते हैं और हम लोग को क्या करना चाहिए, ठीक है। देखो सबसे पहला पॉइंट मैं आपको बताना चाहूंगा कि डाउ जोन्स यहाँ पे कल बहुत शार्प गिरा था, ठीक है ना। आज अभी मार्केट ओपन नहीं हुआ है और मैं पहले वीडियो बना रहा हूँ डेफिनेटली, लेकिन देखो मेंबर्स आज मैं भी यहाँ पे एक अर्जेंट काम के लिए मैं बाहर जा रहा हूँ, तो शायद यहाँ पे वीडियो जल्दी आ जाएगा, ओके। लेकिन हम लोग पॉइंट पे डिस्कस करेंगे ताकि आपका कोई लॉस ना हो। सी आज यस्टरडे को डाउ जोन्स यहाँ पे 300 पॉइंट गिरा था, ठीक है। अभी अगर आप देखोगे तो डाउ जोन्स यहाँ पे करीब 138 पॉइंट पॉजिटिव है, ठीक है ना। लेकिन स्टिल हमारा जो एग्जिस्ट निफ्टी अभी बता रहा है वो नेगेटिव साइड पे बता रहा है, 1% यहाँ पे GAPDOWN बता रहा है, 1.5% अप्रोक्सीमेटली, ठीक है ना। तो कल वैसे भी एक्सपायरी है डेफिनेटली, कल हो क्या सकता है देखो एक बात समझना, मान लो जो लोग भी यहाँ पे कैरी फॉरवर्ड करके गए होंगे पुट, ठीक है ना, मैं पुट की बात कर रहा हूँ, ध्यान से सुनना पहले, मैं पुट की बात कर रहा हूँ। मान लो किसी ने यहाँ पे सोचा कि यहाँ पे कंटिन्यूसली निफ्टी में रैली है, मैं यहाँ पे एक पुट खरीदूंगा कि यहाँ पे निफ्टी स्टेबल ओपन होने के बाद फिसलेगा या GAPDOWN ओपन होगा, तो वो शार्पली यहाँ पे प्रॉफिट बुक करेंगे। प्लस जिन लोगों ने यहाँ पे कॉल ऑप्शन कैरी किया होगा, I am sure बहुत सारे होंगे, 98% के लोग यहाँ पे ऑप्शन कैरी करके गए होंगे कि यहाँ पे निफ्टी कंटिन्यूसली ऊपर है, मैं ऑप्शन कैरी करके जाऊंगा, ठीक है ना। तो ये भी एक बहुत बड़ा GAPDOWN है जिसकी वजह से यहाँ वो भी यहाँ पे, अ, प्रॉफिट करके निकले होंगे, ठीक है। तो मॉर्निंग में आप ये समझो कि वॉलेटिलिटी बहुत शार्प रह सकती है, ठीक है ना, वॉलेटिलिटी शार्प रह सकती है। मैं आपको सजेशन करूंगा कि कल सत्रह चार सौ के नीचे जाने के चांसेस मुझे कम दिखाई दे रहे हैं। अगर मान लो सत्रह पांच सौ पचास आता है, ठीक है, तो स्लाइटली नीचे आता है ना, ठीक है, मान लो सत्रह चार सौ के आसपास आता है, तो मैं आपको सजेशन करूंगा कि जीरो टू हीरो कॉल, ठीक है ना, वो कौन सा है, तो के सत्रह हजार चार सौ का कॉल ऑप्शन, ठीक है, जितना भी कम प्राइस पे मिले उतना ट्राई करना, जितना कम प्राइस पे मिले, ठीक है। मैं कॉल ऑप्शन की बात कर रहा हूं। देखो ये जीरो टू हीरो है, ठीक है। मैं श्योर बोलूंगा कि लोग पता है क्या करते हैं, zero to hero call option में जितनी भी अपनी पूंजी है, 1 लाख 2 लाख 3 लाख, जितना भी फ्री फंड है पूरा डाल देते हैं और हो जाता है वो जीरो। तो जिनको अपना पूरा फंड जीरो करना है एक दिन में, ठीक है, वो ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। देखो मैं ऐसे वर्ड क्यों यूज करूं, मैं, मैं किसी को हर्ट नहीं करना चाहता, लेकिन मैं सोच रहा हूं कि बहुत सारे लोग ब्लाइंडली खेलते हैं, पैसे आ गई तो ब्लाइंडली खेलोगे। देखो ब्लाइंडली नहीं खेलना, स्ट्रेटजी होती है, लेकिन स्टिल स्ट्रेटजी में आपको कम पैसा लगाना है, ठीक है ना? देखो पैसे नेक्स्ट डे के लिए भी ट्रेड करने के लिए चाहिए ना, ठीक है। अगर ट्रेड, अगर पैसे नहीं रखोगे तो क्या करोगे? तो मैं शॉर्ट में बताना चाहूँगा, आपको ये समझाना चाहूँगा कि अगर कल GAPDOWN ओपन हो जाता है, थोड़ा नीचे फिसलेगा, फिर यहाँ से जो रिवर्स आएगा सत्रह पांच सौ से लेके सत्रह चार सौ के बीच में, वहाँ पे रिवर्स में आप कॉल ऑप्शन ले सकते हैं, ठीक है। सत्रह चार सौ का कॉल ऑप्शन ले सकते हैं। मुझे लग रहा है कि आपको अच्छे खासे प्रॉफिट मिलता हुआ जा सकता है और कल की क्लोजिंग निफ्टी की सत्रह छह सौ के आसपास हो सकती है, ठीक है। बात समझ में आई? तो ऑल इन ऑल निफ्टी में नीचे के लेवल से रिवर्स आता है तो आप ट्रेड कर सकते हैं। सेकंड पॉइंट हो जाता है सर कल की एक्सपायरी कहां हो सकती है, तो कि सत्रह सात सौ के नीचे सत्रह चार सौ के ऊपर, ये एक रेंज जो हो जाती है वहां पे कल की एक्सपायरी हो सकती है। तो वैसे भी कोई स्ट्रेडल यूज करना चाहते हैं तो वीकली एनालिसिस में नेक्स्ट वीक का आप यहाँ पे शॉर्ट क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। थर्ड पॉइंट हो जाता है कि सर अभी हम लोग कोई स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए। देखो कल ट्रेड करना थोड़ा डिफिकल्ट होगा, तो मैं सजेशन करूंगा कि 9:40 या दस, 10 बजे के बाद निफ्टी इंट्राडे लो ब्रेक करता है, इंट्राडे हाई ब्रेक करता है, तब आप ट्रेड कर सकते हैं, ठीक है। उसका सेम एक सिंपल आंसर हो जाता है, मॉर्निंग में वॉलेटिलिटी आपको बहुत दिखाई देगी, लेकिन बाद में मार्केट डिसाइड करेगा वो उसको नीचे ब्रेकआउट करना है या ऊपर ब्रेकआउट करना है, ठीक है ना। तो मैं आपको सजेशन करूंगा कि दस, नाइन फोर्टी या दस बजे के बाद देखो इंट्राडे लो ब्रेक होता है, इंट्राडे हाई ब्रेक होता है, ठीक है। बाकी ये रेंज में कल क्लोजिंग हो सकती है। अगर सर गैप अप ओपन हो गया तो भाई कोई चांसेस नहीं है, डेढ़ परसेंट डाउन है, चांसेस गैप अप के इम्पॉसिबल है। स्टेबल ओपन हो जाता है तो भी मैं बोलूंगा फॉल आ सकता है। अगर स्टेबल ओपन होता है सत्रह सात सौ पचास, सत्रह सात सौ के आसपास ओपन होता है तो भी फॉल के चांसेस है, ठीक है ना। तो आप ये समझो कि कल फॉल आएगा वो गारंटी है। GAPDOWN ओपन होगा तो भी, गैप अप ओपन होगा तो भी, स्टेबल ओपन होगा तो भी। बातें क्लियर? ओके, सेकंड पॉइंट हो जाते हैं। देखो एक क्वेश्चन रिटेल इन्वेस्टर के माइंड में हमेशा आता है कि सर मेरे को एक बात समझ में नहीं आ रही है। अब ध्यान से सुनना, रिटेल इन्वेस्टर में हमेशा आपके पॉइंट क्लियर करवाना चाहता हूं ताकि आपका लॉस ना हो। मैं, मुझे भी पता था कि निफ्टी आज कंटिन्यूसली एक अपट्रेंड में गया है। मैंने हमारे व्हाट्सएप मेंबर्स को ये बोला भी था कि मैं यहाँ पे निफ्टी में आपको रिस्क ट्रेडर होंगे तो उनको बीटीएसटी प्रोवाइड करूंगा निफ्टी में, ठीक है। स्टिल मैंने नहीं प्रोवाइड किया। खुद सोचो, देखो मैं पागल नहीं हूं, ठीक है, मैं उनको बोलता हूं मैं प्रोवाइड करूंगा, लेकिन मैंने नहीं प्रोवाइड किया। क्यों? तो कि बीच में एक दिन छुट्टी थी, ठीक है, मार्केट के सेंटीमेंट कुछ भी हो एक दिन में चेंज हो सकते हैं। अगर यहाँ पे कल छुट्टी नहीं होती तो मैं उनको बोल देता कि यहाँ पे भाई आप पुट कैरी करके जाओ, यस पुट कैरी करके जाओ। भाई देखो वन शॉट में रैली है, ये दिखाई दे रहा है ना, ये बहुत बड़ी वन शॉट में रैली है, ढाई परसेंट की रैली है। ओके, स्टेबल या स्लाइटली गैप अप ओपन होगा तो भी फॉल करेगा, बात समझ में आ रही है भाई? इतनी बड़ी रैली पाई, पागल तो है नहीं मार्केट, ओके। और वैसे भी आज यहाँ पे कुछ जीडीपी के डेटा आने वाले हैं, तो थोड़े भी स्टेबल आ जाते हैं तो भी मार्केट के गिरने के चांसेस थे मुझे लग रहा था, तो इसकी वजह से मैं पुट कैरी, पुट कैरी करवा के देता। ओके, सेकंड पॉइंट हो जाता है bank Nifty. Sir bank Nifty में क्या होना चाहिए? बैंक निफ्टी ने बहुत ही बढ़िया क्लोजिंग दी है। ये जो पुल बैक है ट्वेंटी डेमा को रिस्पेक्ट किया है, ये क्लियर अंदाजा है। जितने भी स्टॉक्स है सभी ट्वेंटी डेमा को रिस्पेक्ट किया है, बहुत बढ़िया पॉजिटिव है। मुझे लग रहा है कि थर्टी नाइन थाउजेंड के आसपास कहीं पर क्लोजिंग होती हुई आपको दिखाई दे सकती है। तो कल सेम स्ट्रेटेजी यूज करनी है जैसे कि निफ्टी में। ऐसा हो तो निफ्टी जो निफ्टी बैंक है, ठीक है, वो थोड़ा मॉर्निंग में फॉल कर सकता है, स्टेबल होके बाद में पुल बैक कर लेगा। तो आपको यहाँ पे थर्टी एट थाउजेंड फाइव हंड्रेड का कॉल ऑप्शन, ठीक है, वो आप ट्राई कर सकते हैं, बाय कर सकते हैं as a zero to hero. बातें समझ में? तो all in all definitely bank Nifty को भी फोकस कीजिएगा और टॉप थर्टी नाइन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड को ब्रेक नहीं करेगा और बॉटम थर्टी थाउजेंड फोर हंड्रेड को ब्रेक नहीं करेगा बैंक निफ्टी। बातें क्लियर? तो ये कल की स्ट्रेटेजी हो जानी चाहिए और मैंने आपको बता दिया जीरो टू हीरो हमारा कॉल कौन सा है, ओके। लेकिन स्टिल बोलूंगा, देखो पैसे पेड़ पे नहीं उगते, रिस्क ले सकते हैं तो लिमिटेड रिस्क लेना इंश्योर। आपको हजार रुपए की रिस्क मिलेगी मेरे हिसाब से, लेकिन सामने प्रॉफिट दो तीन हजार चार हजार आराम से मिल सकते हैं। क्लियर? चलिए बात करें यहाँ पे इंट्राडे स्टॉक के बारे में। सबसे पहला जो इंट्राडे स्टॉक है वो है SRF। देखो SRF ने स्टॉक एक रेंज ब्रेक करता हुआ दिखाई दिया है, ये वाली रेंज आरएसए सिक्सटी को क्रॉस किया है, ठीक है, चांसेस ये ऊपर जा सकता है। अब मैंने SRF हमारे बीटीएसटी मेंबर्स को क्यों नहीं दिया और Bajaj Finance क्यों दिया? Bajaj Finance मुझे बहुत स्ट्रांग दिखाई दे रहा था, ठीक है। आप यहाँ पे Bajaj Finance देखोगे तो मैं बीटीएसटी प्रोवाइड करूंगा और कल के लिए भी ये अच्छा कैंडिडेट है, लेकिन सभी GAPDOWN है। देखो एक जादू है, मैं बोलूंगा कि हमेशा GAPDOWN वाले जो स्टॉक्स होते हैं वो भी इंट्राडे में ऑल टाइम हाई लगाते हैं, इंट्राडे में मतलब हाई लगाते हैं, प्रीवियस डे का भी हाई क्रॉस कर लेते हैं, ऐसा होता है, ठीक है। कहां पे होता है सर, कहां पे होता है? तो कि जिसके ऑप्शन बहुत ही स्ट्रांग होते हैं ना, डेटा ऑप्शन डेटा बहुत स्ट्रांग होते हैं, वो छप्पर फाड़ो रिटर्न देके ही जाता है, ठीक है ना। अब मुझसे पूछे तो कल SRF भागना चाहिए, भले मार्केट में ये GAPDOWN ओपन होगा कल भागेगा ये स्टॉक। फिर सेकंड हो जाते हैं Bajaj Finance भी कल भागेगा, ठीक है, इसको भी वॉच लिस्ट पे रखना। और तीसरा मेरा one of the hot favourite है कल इंट्राडे वाला, वो है ASHOK LEYLAND, ये भी कल भागेगा, ठीक है ना, भले नीचे गैप अप ओपन होगा वो भी भागेगा, ओके। तो आपको ये तीन स्टॉक सबसे ज्यादा वॉच लिस्ट पे रखने हैं। लेकिन मैं अभी जो चार स्टॉक दे रहा हूं उसमें पहले SRF होगा। कल फोकस करना कि स्टॉक ने टू ट्रिपल फाइव को जैसे ये ब्रेक करता है स्टॉक में मोमेंटम आ सकती है, एक से डेढ़ परसेंट के लिए ऊपर जाता हुआ आपको दिखाई दे सकता है। तो SRF फोकस कीजिएगा, ठीक है। इसके जो टारगेट दिखाई दे रहे छब्बीस सौ है, माफ कीजिएगा सत्ताईस सौ के ऊपर है, लेकिन स्टिल आप एक से डेढ़ परसेंट के लिए स्टॉक को देख सकते हैं।
सेकंड हो जाता है ASHOK LEYLAND. देखो इसका आर एस ए सिक्सटी को क्रॉस कर रहा है, एक रेंज ब्रेक करता हुआ दिखाई दिया है, ठीक है, और स्टॉक में शायद मोमेंटम आ सकती है, 160 तक के यहाँ पे डेटा दिखाई दे रहे हैं। तो वन फोर, अ, वन फिफ्टी फाइव को क्रॉस कर दी, एक से डेढ़ परसेंट तक की मोमेंटम स्टॉक में आ सकती है। ASHOK LEYLAND हम लोग 157 तक मैक्सिमम देखेंगे इसको, ठीक है। सेकंड वो स्टॉक हो जाता है। तीसरा स्टॉक है जिंदाल स्टील एंड पावर। देखो इसके डेटा बहुत स्ट्रांग है, 450 तक के डेटा आ रहे हैं, स्टॉक में वॉल्यूम्स है, आर एस ए सिक्सटी को क-, कब से क्रॉस कर चुका है और एक रेंज ब्रेक करता हुआ दिखाई दिया, स्टॉक में मोमेंटम आ सकती है। लेकिन, लेकिन देखो ये स्टील सेक्टर का स्टॉक है तो रिवर्स इसके डेटा कभी भी हो जाते हैं, तो मैं इस पे भरोसा कम है, लेकिन अगर ऊपर जाता है तो आप भरोसा रख सकते हैं। ओके, चौथा और आखिरी स्टॉक हो चुका है वो है LTTS। देखो Bajaj Finance लेना ले सकते हैं मैं, लेकिन अभी जा रहा हूं LTTS पे। LTTS में डेटा बहुत स्ट्रांग है। अगर आप देखोगे इसने जो एंगल बनाया है नीचे के लेवल से ऊपर जाने का, ऐसा, ठीक है, वो दर्शा रहा है कि ये कल भी ऊपर जा सकता है। तो कल अगर नीचे जाता है तो ये वापस ऊपर जाने की पूरी कोशिश कर सकता है। जैसे ही आज का इंट्राडे हाई क्रॉस करता है, 5 मिनट सस्टेन करेगा, आप ट्रेड कर सकते हैं। स्टॉप लॉस 1%, टारगेट 1 से 1.5% होने चाहिए, लेकिन फोकस कीजिएगा इंट्राडे हाई क्रॉस होगा और 5 मिनट सस्टेन करेगा तो ट्रेड करना। क्लियर? तो मेंबर्स कल के लिए 4 इंट्राडे स्टॉक है और 5 अगर इंटरेस्टेड है Bajaj Finance को भी आप वॉच लिस्ट पे जरूर रख सकते हैं। ओके, और देखो अक्सर आपकी राय क्या बनती है पोर्टफोलियो में क्या करना चाहिए, डाउ जोन्स क्रैश हुआ है, फलाना फलाना, वो सभी क्वेरीज ये वीडियो में कवर कर दी है आप लोगों की। मैं दिल से चाहता हूँ कि जो भी क्वेरीज है वो प्रॉपर मैं कवर करता हूँ, ठीक है। तो जाके ये वीडियो जरूर देख सकते हैं। ओके, मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।